सब्सक्राइब करें Manjeet Academy चैनल को, प्रेस करें बेल आइकॉन को ताकि आप देख सकें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
Hello friend, Manjeet academy channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं। I hope इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और अपने फ्रेंड में शेयर करें। यदि आप मेरे चैनल पर न्यू विजिटर हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, आप क्वेश्चन शुरू करते हैं। भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ से हुई? दोस्तों, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति बोध गया से हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो दोस्तों, आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? तो दोस्तों, पंजाबी भाषा की लिपि गुरुमुखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो दोस्तों, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कन्याकुमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो दोस्तों, भारत में सबसे पहले सूर्य अरुणाचल प्रदेश में निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो दोस्तों, इंसुलिन का प्रयोग मधुमेह की बीमारी के उपचार में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? तो दोस्तों, बिहू असम राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो दोस्तों, विटामिन सी आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है। क्वेश्चन है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो दोस्तों, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? तो दोस्तों, कागज का आविष्कार चीन देश में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या है? तो दोस्तों, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में शस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो दोस्तों, भारत में शस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो दोस्तों, रतौंधी विटामिन ए की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोंगल किस राज्य का त्योहार है? तो दोस्तों, पोंगल तमिलनाडु राज्य का त्योहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिद्धा और भंगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य हैं? तो दोस्तों, गिद्धा और भंगड़ा पंजाब राज्य के लोक नृत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? तो दोस्तों टेलीविजन का आविष्कार जॉन लोगी बेयर्ड ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो दोस्तों भारत की पहली महिला शासिका रजिया सुल्तान थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? दोस्तों मछली गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्कलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो दोस्तों इन्कलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब व कहाँ हुआ? तो दोस्तों जलियांवाला बाग हत्याकांड सन 1919 ईस्वी में अमृतसर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? तो दोस्तों उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक दल की स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो दोस्तों लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंडर्स की हत्या किसने की थी? तो दोस्तों सैंडर्स की हत्या भगत सिंह ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में मंगल पांडे ने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो दोस्तों भारत की पहली महिला राज्यपाल सरोजनी नायडू थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? तो दोस्तों माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला संतोष यादव थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो दोस्तों ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन के द्वारा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम मूलशंकर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो दोस्तों वेदों की ओर लौटो का नारा दयानंद सरस्वती ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो दोस्तों रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्को डी गामा भारत कब आया? तो दोस्तों वास्को डी गामा भारत चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो दोस्तों वास्को डी गामा पुर्तगाल का रहने वाला था। नेक्स्ट है, हवा महल कहाँ है? तो दोस्तों हवा महल जयपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिख धर्म का संस्थापक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों सिख धर्म का संस्थापक गुरु नानक को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिखों का प्रमुख त्योहार कौन सा है? तो दोस्तों सिखों का प्रमुख त्योहार बैसाखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? दोस्तों लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? तो दोस्तों नेताजी सुभाष चंद्र बोस को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सहित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? तो दोस्तों दिल्ली में स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का नाम विजय घाट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत के रचयिता कौन है? तो दोस्तों महाभारत के रचयिता महर्षि वेदव्यास हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी? तो दोस्तों अर्थशास्त्र नामक पुस्तक चाणक्य ने लिखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? तो दोस्तों जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री ने दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? तो दोस्तों संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो दोस्तों विश्व रेड क्रॉस दिवस आठ मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? तो दोस्तों सूर्योदय के देश के नाम से जापान देश प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आठ मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य गोवा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? तो दोस्तों ओणम केरल राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? तो दोस्तों दिल्ली भारत की राजधानी सन 1911 में बनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों सबसे चमकीला ग्रह शुक्र ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा डॉल्फिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय फल आम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय फूल कमल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय पेड़ बरगद का पेड़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गान किसने लिखा? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय गान रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई व चौड़ाई में कितना अनुपात है? तो दोस्तों भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई तीन अनुपात दो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है। दोस्तों ये थे GK के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और अपने फ्रेंडों में शेयर करें। यदि आप मेरे चैनल पर न्यू विजिटर हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मेरी आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों थैंक यू.